सो है गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Adani Power को लेकर। Adani Power के अंदर आज के दिन हमारे जो टारगेट थे, जब ये OCCRP की रिपोर्ट आई, ठीक है, वहाँ से स्टॉक में गिरावट देखने को मिली, 318 320 रुपये के आसपास शेयर था, 312 रुपये तक भी नीचे में गया, ठीक, उस रिपोर्ट की वजह से स्टॉक में गिरावट आई थी ना। उसके बावजूद आपको मैंने क्या बोला, पेशेंस रखो, यहाँ से स्टॉक नीचे में मिल रहा है तो लेके चल सकते हो, ठीक है, वो आपके रिस्क के ऊपर डिपेंड करेगा। और इस शेयर के जो टारगेट है ना ऊपर में, वो तीन सौ अड़तालीस रुपये के हमारे थे, और वो तीन सौ अड़तालीस रुपये के टारगेट मैंने क्या बोला, ये शेयर जो अडानी हिंडनबर्ग के मामले के ऊपर अपना जो सुप्रीम कोर्ट फैसला सुनाएगा ना, उससे पहले पहले देखने को मिलेंगे। और आज के दिन 348 प्लस जो शेयर है वो ऊपर में निकला है, काफ़ी शानदार रैली स्टॉक में बनी है। लेकिन लास्ट में आप लोग देखोगे प्रॉफिट बुकिंग वगैरह लेवल्स के ऊपर गया, वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग देखो भाई बनती थी, ठीक है, प्रॉफिट बुकिंग हुआ जिसके चलते स्टॉक थोड़ा बहुत फिर से नीचे आया। जो तेजी बनी थी ना आज एक दो परसेंट के आसपास, दो परसेंट के आसपास, दो ढाई परसेंट, वो सारी खत्म हो गई। लेकिन स्टॉक अभी भी ग्रीन कलर में हमें क्लोजिंग देते हुए नजर आया है। ऐसे में कल के लेवल्स क्या रहेंगे, क्या कोई अपडेट आई है या फिर नहीं, वो भी आपको दिखाएंगे। एक करोड़ चौहत्तर लाख के करीब स्टॉक में वॉल्यूम आई है और लगभग ये जो शेयर है अपने बावन वीक लो से जो एक सौ बत्तीस के आसपास था, हिंडनबर्ग का जो कहर बरसा था जनवरी के अंदर, उस दौरान स्टॉक नीचे में एक सौ बत्तीस तक आ गया था और वहां से अब तक एक सौ अट्ठावन परसेंट के रिटर्न दे चुका है, ठीक है। और इस ग्रुप को जो फिर से आप लोग देखो, सहारा किसने दिया, जी क्यू जी पार्टनर्स ने। और जी क्यू जी ने भर भर कर इंडिया के अंदर, ठीक है, इंडियन मार्केट के अंदर इतना निवेश किया ना भाई इस साल, बस पूछो मत। इनका टारगेट है लॉन्ग टर्म, और लॉन्ग टर्म में इंडिया की बढ़ती हुई इकोनॉमी प्लस आप लोग देखोगे इंडिया जिस प्रकार से ग्रो कर रहा है ना भाई, उस हिसाब से अगर देखें तो इंडियन मार्केट आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ उफान पर आएगी। और इन सबको देखते हुए आप लोग देखोगे पूरा का पूरा देश ग्रो कर रहा है, तो ऐसे में मार्केट कहाँ पीछे रहेगी भाई, मार्केट ग्रो करेगी, इकोनॉमी बढ़ेगी, सब कुछ होगा। तो यहाँ पर है इंडियन मार्केट में पैसा लगाने का मज़ा, तभी जो है विदेशी फंड इंडिया के अंदर निवेश कर रहे हैं। तो आप लोग क्यों पता नहीं भाई इतने टेंशन में आ जाते हो कि इन स्टॉक्स के अंदर क्या होगा क्या नहीं। आएगी रिपोर्ट, रिपोर्ट के ऊपर देखेंगे क्या फैसला आएगा, वो तो पंद्रह को पता चलेगा। तो चलिए आपको दिखाते हैं और क्या खबरें आई हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे बिजनेस टुडे की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर ये अपडेट आते हुए नजर आई आज के दिन, ठीक है। इसके अंदर क्या देखने को मिला है, Adani power, Adani enterprises, Adani green share, ठीक है। OCCRP की जो रिपोर्ट के बाद है शेयरों में सुधार है और 15 सितंबर पर जो है आप लोग देखोगे सबकी नजर रहेगी। तो ये बातें मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ भाई, ठीक है। इन सबको देखते हुए अडानी समूह के स्टॉक डेटा से पता चलता है कि OCCRP आरोपों के कारण 31 अगस्त को लगभग दस करोड़ अड़ता, सॉरी, दस लाख अड़तालीस हज़ार नौ सौ छप्पन करोड़ रुपए के तक जो नबी गिरने के बाद एक समूह का ए, जो मार्केट कैप है मंगलवार सुबह दस हज़ार तिहत्तर, सॉरी, दस लाख तिहत्तर हज़ार दो सौ चौरानवे करोड़ रुपए हो गया था। तो भाई देखो वहाँ से स्टॉक जो मार्केट है वो टूटा, तकरीबन पच्चीस हज़ार के करीब जो है अभी मार्केट के जो मार्केट कैप है Adani Group का वो टूट चुका था उस रिपोर्ट के चलते। लेकिन अब सुधार है, ठीक है। जो भी आरोप लगाए गए थे उन्हीं के बारे में देखो भाई यहाँ पर सब कुछ मॉरिशस वाले सब कुछ वही है, और मॉरिशस के फंड मैनेजर ने अपना बयान दिया तो स्टॉक्स में फिर से हमें जो तेजी है वो पनपते हुए नजर आई है। तो चलिए भाई खबर तो कुछ खास आई नहीं है, अब देख लेते हैं जो डाटा वगैरह है वो कैसा है। तो यहाँ पर आप लोग देखो डाटा की बात करें तो प्रीवियस क्लोजिंग तीन सौ इकतालीस पिचहत्तर ओपन हुआ, तीन सौ सैंतालीस रुपये पंद्रह पैसे, हाई लगाया तीन सौ बावन का, टारगेट हिट हुआ। उसके बाद नीचे में जो शेयर है वो तीन सौ छत्तीस तक आते भी नजर आया, यानी कि स्टॉक में गिरावट भी बनी, ऊपर के लेवल से स्टॉक एकदम से टूटा, वो प्रॉफिट बुकिंग वगैरह देखने को मिला है। इन सबको देखते हुए मार्केट प्राइस पर साढ़े सोलह हज़ार क्वान्टिटी के आसपास का एक सेल ऑर्डर लगा हुआ है। डिलीवरी पोजीशन की बात करें तो शानदार डिलीवरी बहुत अच्छी उठी है, चवालीस परसेंट के करीब डिलीवरी उठी है, डिलीवरी अच्छी उठी है। एक छोटा सा सेल ऑर्डर है, घबराना बिल्कुल नहीं है। कल के दिन आप लोग देखोगे कैसे माहौल बनेंगे, चार्ट्स के ऊपर क्या कुछ सपोर्ट है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे Adani Power के अंदर स्ट्रांगली अप ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है, और जो हमारा टारगेट था तीन सौ अड़तालीस पिचानवे का आज वो हिट हुआ, लेकिन ऊपर के लेवल में आप लोग देखोगे स्टॉक ने सस्टेन नहीं किया। ऐसे में उसके बाद जो नीचे में सपोर्ट है वो यहाँ पर देखोगे तीन सौ चौंतीस रुपये अस्सी पैसे की हमारी सपोर्ट भी थी, ठीक है। तो ये मैंने आपको एसएल वगैरह लेके लिए लेने के लिए बोला था ना कल की वीडियो में, और यहाँ पर आप लोग देखोगे स्टॉक ने फिर से रिकवरी ली है, इस लेवल तक आया जरूर, तीन सौ चौंतीस के आसपास नीचे में आया, लेकिन उसको नीचे में नहीं काटा, हमारे सपोर्ट के ऊपर में रहा है, और यहाँ से स्टॉक फिर से रिकवरी लेते हुए नजर आएगा। और ऊपर में जो इसके टारगेट रहने वाले हैं थ्री एटी के जो टारगेट स्टॉक आपको दिखा सकता है, अगर ये थ्री फोर्टी जो इसका रेट है ना थ्री फोर्टी एट, इसको ब्रेक करके ऊपर में सस्टेन करता है, इस लेवल को ब्रेक करके सस्टेन कर गया तो थ्री एटी के टारगेट स्टॉक आपको दिखा सकता है। बट आप लोग देखोगे बिना एसएल के, ठीक है, विदाउट एसएल के आपको स्टॉक के साथ बिल्कुल नहीं चलना है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, ताकि Adani Group या फिर अडानी स्टॉक्स जो भी कोई भी कंपनी का स्टॉक हो Adani Group से रिलेटेड, उससे आपको कोई भी जो अपडेट आए वो मिस ना हो। Thank you for watching the video.